ज्ञानवापी केस के बाद हिंदुओं को एक और मामले में बड़ी सफलता मिली है। उत्तर प्रदेश के बागपत स्थित बदरुद्दीन शाह की मज़ार और Lakshagriha विवाद में कोर्ट ने फैसला सुना दिया है। एडीजे कोर्ट ने इस मामले में 100 बीघा जमीन हिंदू पक्ष को सौंप दी है। तिरपन साल चले मुकदमे के बाद कोर्ट ने पाया बरनावा स्थित जिस जगह को कब्रिस्तान बताया जा रहा था, वह जगह महाभारत कालीन लाक्षागृह है। यहीं पर पांडवों को जिंदा जलाकर मारने की कोशिश की गई थी। आइए देखते हैं लाक्षागृह की कहानी को। दुर्योधन ने शकुनी के साथ मिलकर एक खतरनाक साजिश को अंजाम दिया। शकुनी ने दुर्योधन को लाक्षागृह में पांडवों को मारने की युक्ति बताई। दुर्योधन अपने मामा शकुनी की बातों में आ गया और साजिश को चरणबद्ध तरीके से अंजाम देने में जुट गया। दुर्योधन ने varnavat में Lakshagriha का निर्माण कराया। इसके अवशेष बागपत जिले के बरनावा क्षेत्र में मिलते हैं। इस महल में बनाई गई सुरंग हिंडन नदी के समीप खुलती है। बरनावा में ही दुर्योधन ने Lakshagriha का निर्माण कराया था। इस महल में रात में चुपचाप से आग लगा दी गई थी ताकि सोते हुए पांडवों की इस महल में ही जलकर मृत्यु हो जाए। लेकिन पांडवों के जासूसों ने उन्हें इस योजना की सूचना दे दी। इसमें सबसे अहम भूमिका थी विदुर की। विदुर की ही मदद से महल के नीचे एक सुरंग खुदवा दी गई थी और पांडव रात को ही उस गुप्त सुरंग से बच निकले थे। ये सुरंग आज भी है, जो बागपत जिले की बड़ौत तहसील में बरनावा गांव में है। हिंडन नदी के किनारे पर यह सुरंग आज भी मौजूद है। लाख से बने महल के अवशेष आज भी बरनावा में पाए जाते हैं, जिसे बरनावा या varnavat भी कहा जाता है।